विल्कम बैक तो वाचन मोर इंडिया मैं हूँ आपका दोस्व औरफ चक्रवर्थी आज हम लोग अंबॉक्सिंग रिव्यू करने वाले है एक सेको आटोमेटिक वाच जिसका मॉडल नंबर है SNK-A05-K1 जो एंट्री लेवल सेको आटोमेटिक वाच है आए शुरू करते हैं देखिए वाइट कलर का ये बॉक्स में ये वाच आया है इसके वाच के जो पीछे के तरफ है यहां पर स्टिकर में कुछ इंपॉर्मेशन है मॉडल नंबर जो मैंने बताया मन्त ऑफ मैनॉफक्चर काफी रिसेंट जून 2023 में मैनॉफक्चर हुआ है 13,500 की प्राइस तो ये है इस वाच का कुछ basic information अभी हम लोग unboxing चालू करेंगे बाहर के white box को open करने के बाद ये जो main watch के boxes आते हैं और साथ में जो documentation जिसको अभी हम लोग quickly देखके side में रखने वाले ये है इसका जो user manual और warranty documents तो इस box को हम लोग side में रखेंगे और हम लोग जो primary box से उसके तरफ focus करेंगे box को अगर हम open करते हैं तो box के अंदर watch है और पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये जो tag है क्या है पहला वाला जो tag है ये है जो global tag जिस पे reference number और बार कोड दिया गया है water resistance बता गया है और इसका caliber number जो 7S26 automatic जो सेको का own manufactured caliber है वो भी इस पे mention किया गया है पीछे के तरफ silver color का सेको लोगो है ये इंडिया वाला जो bar tag जो barcode है इंडिया में प्राइस का 13,500 है same information है पर इस पे इंडिया का जो INR का MRP mentioned है और इस पे white color का य सेको का एक masterpiece है अभी ये आपका पहला automatic watch बन सकता है या नहीं ये decision में आपके उपए छोड़ता हूं YouTube में काफी सारे influencers है जो watch experts है उन्होंने अपने opinion दे चुके है तो मैं उस direction में बिलकुल जाना नहीं चाहता मैं बस इस video में cover करने वाला हूं मेरे जो भी whatever जो कम experience है मेरे प को इस watch का एक better virtual experience provide कर सकता है सबसे पहले हम लोग dial देखते है देखिए dial जो है beautiful blue color का sunburst effect के साथ आता है और ये dark blue color का है beautiful watch है camera कितने justice कर पा रहा है I doubt but मैं in front जो देख रहा हूं in person जो देख रहा हूं ये definitely एक beautifully looking dress watch है ये watch compact size का है 36 mm case diameter के साथ आता है ये watch और 41 hours का power reserve के साथ आता है इस watch के अंदर जो movement है वो है 7S26C movement ये movement Japan, Malaysia या Singapore में सिको का जो plant है इन दीनों में से कहीं पे manufactured होता है और completely reliable है 1996 में first time launched हुए थे use on a start हुआ था 21 jewel movement है dated complication के साथ आता है और बहुत ही जादा reliable है सालों साल चलने वाला है अगर इस watch को आप हपते में एक बार भी चालू कर लेते हो तो तो अभी watch face के तरफ अगर हम ध्यान देते हैं तो देखिए ये 12 o clock position पर सेको का branding है और नीचे old सेको 5 model का जो लोगो था ये model इस पर दिया गया है ये लोगो इस पर दिया गया है अभी जो नया जो सेको 5 sports के जो watches आते है उसका लेकिन 5 बाला जो लोगो है तोरह different है अब देख सकते हैं जो ये this is SRPD range का सेको है इसका जो सेको के नीचे सेको 5 का जो लोगो है वो तोरह different है और ये जो watch है इसका की तोरह different है इसका 3 o clock position पर day date window है और 6 o clock position पर automatic 21 jewel ये mentioned है इस पच के hour markings और minute markings सारे straight line type है hour marking metal insert है silver shiny finish या फिर mirror finish भी आप कह सकते हो उसके साथ आता है hour and minute hand loom right के साथ आता है second hand without loom right सारे design language में आपको stainless steel का जो chrome finish या फिर mirror finish का इस्तेमाल होता हुआ दिख जाएगा hour markings के inner end में loom right का dot दिया गया है और hour and minute hand loom right के साथ आता है of course Seco का loom right best in class है उसका हम लोग camera shot भी देखेंगे देखिए दोस्तों Seco automatic watch का loom right luminosity Seco के आगे कोई नहीं जा सकता है बहुत अच्छा दिख रहा है कोई भी light condition में time देखना बच्चों का खिल बना देते है इस quality का loom right definitely in terms of luminosity ये watch अपने price point में सारे brands को पीछे छोड़ देग ये display case back के साथ आता है ये watch तो इसके through up इसके movement को देख सकते है ये Seco का movement है जो मैं पहली बता चुका हो 7S26C movement है इस पे case back में Seco का branding है water resistant ये mention इस watch पे water resistance का rating clearly mentioned नहीं है पर ये 30 meter water resistance के साथ आता है जो dress watch के लिए बिलकुल perfect है इसका case है solid stainless steel का है और इस पे mirror finish का use किया गया है shiny mirror finish definitely dress watch के लिए एक shiny mirror finish dress watch का जो appeal है उसको एक next level तक लेके जाता है crown जो है इसका 4 o'clock position पर है ये एक unique feature है Seco 5 series का सारे जो Seco 5 series होते है इन में आपका crown जो है वो 4 o'clock position पर ही टेखने को मिलता है जो मेरा SRPD green color का watch है उस पे भी same crown 4 o'clock position पी आपको तेखने को मिल जाएगा ये crown का दो पूल आउट position है पूल आउट position 1 में आप day और date adjust कर सकते हैं अगर आप clockwise घुमाते है तो date adjust होता है anti clockwise घुमाते है तो ये day adjust होता है और पूल आउट position 2 पर आप इसका time adjust कर सकते हैं और इस पे hacking features नहीं है दोस्तों hacking features क्या होता है, जब आप date adjust करने जाते हो या फिर time adjust करने जाते हो, तो second hand रुख जाता है, इस पर आपको और accurately आप time set कर सकते हो, या फिर आपके पास more than one watch है, सबका time आपको synchronize करना है, तो second अगर अपने हिसाब से सारे watch का बढ़तार है, तो फिर जो perfect watch setting, time setting है, वो नहीं हो प features, normal user के लिए उतना important तो है नहीं दोस्तों, तो उसको आप definitely ignore कर सकते हैं, और एक चीज़ बता दू, इस पर manual winding capability नहीं है, तो इस watch को जब भी आपको चालू करना है, आपको time, day rate adjust करके, थोरा बहुत check करके पहन लीजिए, रोटर इसको चार्ज कर देंगे, और daily basis में अगर आप 8-10 घंटा या फिर 5-6 घंटा भी पहन के रखते हैं, तो यह जो movement है, 41 hours का power reserve के साथ आता है, तो इस पर आपको कोई भी power reserve enough है, तो tension लेनी की ज़रूरत नहीं है, watch हमेशा चलती रहेगी, अगर काफे दिन तक यह watch पढ़ा रहे है, अगर आप use नहीं कर रहे हो, तो अगर आप regular basis पे या फिर हफते में एक बार भी watch को चालू करते हो, तो इसको 5-7 साल के अंदर कोई भी servicing के जरूरत नहीं बढ़ेंगे, और यह lifelong रहने वाला है आपके पास, आप from one generation to दूसरा generation, next generation आप this watch के legacy को आप pass on भी कर सकते हैं, देखेंगे इसका bracelet, metal bracelet के साथ आता ह और इसका जो bracelet का size है तो थोड़ा unique है, तो आपको कभी अगर आप replacement bracelet लेने का सोच रहे हो या फिर leather strap लेने का सोच रहे हो, तो आपको समझ के लेना है कि यह सेको के लिए आप ले रहे हो, तो यहाँ पर standard lug यह नहीं है, यह customized है, पर इसका bracelet का जो look है अच्छा है, यह folded link bracelet है, थोड़ा बहुत rattling sound है, hair pulling वगरा कोई issue नहीं है, इस पे कोई भी sharp edges पूरे watches में नहीं है, सेको का finishing usually बहुत ही अच्छा होता है, और इस model में भी सेको ने अपना जो branding है, उसका definitely एक signature छोड़ा है, अगर हम clasp के तरफ देखते हैं, clasp से simple 3-fold deployment clasp है, इस पे सेको 5 का branding भी है, इसको push करने से lock हो जाता है, तोनों side से push button है, इनको push करके open कर सकते हैं, काफी user friendly है, 3-point micro adjustment है bracelet के अंदर और bracelet के जो links है, यह link हटा के आप bracelet को adjust भी कर सकते हो, आपके size चाहिए, आपके precision के हिसाब से, अब मैं बताने वाला हूँ, कि यह watch अगर आप लेने का decision ले रहे हो, तो आप क्यों इस watch को लोगे, देखिए सबसे पहला बात, सेको की guarantee, सेको का movement होते है, सेको का finishing होता है, और जो इनका brand value है, एक next level पर है, कोई भी American brand सेको का, जो brand value है, उसको replace नहीं कर सकते है, in terms of finishing भी, सेको हमेशा, एक different level का quality control के, पास होके, इसके हर एक product आते है, और सेको का movement है, यह in-house movement है, यह कोई sourced movement नहीं है, तो यह सब सारे चीज़े जो है, इसवाच के for में जाता है, और इसवाच का जो cons है, यह भी आपको पता होना चाहिए, एक तो है कि इस पे second hand hacking features missing है, जो मेरे लिए sourced stopper definitely नहीं है, manual winding capabilities पे नहीं है, मेरे ख्याल से यह एक feature add कर देना चाहिए था, सेको को, पर ठीक है, इसके बिना भी आप manage कर लोगे, और इसका alternatives जो है, जैसे कि Timex के watches हो गए, जो इस price range में available है market में, मेरे ख्याल से, मैं personally हमेशा Japanese brand recommend करता हूँ, over American brand, क्योंकि सबसे पहला बात तो इनका finishing, इसका brand value बहुत जादा है, resell value भी आपको सेको watches का बहुत जादा मिलने वाला है, जो SKX watches जो discontinue हो गया था 2019 में, अगर 2011 से लेके 2021 का price appreciation अगर हम देखते हैं, तो price almost double हो चुका है, 120 डॉलर में जो watch मिलती थी, on an average price Amazon USA पर, आज के दिन में, eBay पर SKX model, SKX 007 model trading हो रहा है, at least $300 पर, तो definitely सेको के watch अगर आप खरीतते हो, in terms of investment, in terms of value appreciation, वहाँ पे भी आपको एक benefit मिलता है, whereas other brands, like Timex, उस पर आपको ये price advantage मिलने का chances थोड़ा कम रहता है, अच्छे watches अगर आपको ले रहे हो Timex का, उस पर भी आपका price appreciate करने वाला है, और in terms of appreciation से को काफी आगे रह जाता है, मेरे हिसाब से, ये मेरे personal opinion है, मैं आपके ऊपर मेरे opinion force नहीं करना चाहता हूँ, पर मेरे personal opinion है, कि this is a very good purchase, क्योंकि 13,500 MRP है, इसके साथ card offer, और थोरे बहुत जो भी sell period में offer आपको मिल जाता है, 10-15% का discount भी अगर अब manage कर लेते हो, तो आपको 12,000 के अंदर सेकू watch मिल जाएगा, इससे अच्छा deal मिलना बहुत मुश्किल है, As a dress watch, this is going to be your perfect companion, इसका जो look है, मैंने जितने भी बार ये watch pen के office किया हो, लोगोंने appreciate किया है, अब एक quick recap दोस्तो, आप अपना पहला automatic watch ले रहे हो, दूसरा या तीसरा फरक नहीं पड़ता है, इस watch का look अपको अगर पसंद आ रहा है, अपको personal choice है दोस्तो, watch पसंद आ रहा है तो ले लो ना, 12,000 रूपीज में सेको, आगे जाके कहां मिलने वाला है, सेको का watch इसका price व price जो है, after market में, या फिर ग्रे मार्केट में appreciate होने वाला है, तो आपको पसंद आ रहा है, किसी भी influencers के कोई भी बात पर आपको घबराना नहीं है, पसंद आ रहा है, तो खरीद लो, with Seco you can never go wrong, perfect watch है, इसका link में description box में छोड़ रहा हूं, फिलहाल Amazon में, Amazon India के website पर ये available नहीं ह पर ये watch stock में आते रहते हैं, इसका और एक color variant है, जो black color का है, वो available है अभी, तो आप देखके, आप decision ले सकते हैं दोस्तों, आप देख रहे थे watching more India, thank you so much, वीडियो को अपने इन तक देखा, वीडियो अगर अच्छा लागा, तो वीडियो को like कर दीजिए, social media account के through वीडिय का link share कर लिजिए, ताकि आप जैसे, हम जैसे, और किसी watch collector को थोरा मदद मिल जाए, चैनल पर अगर आप नए है, अभी तक subscribe नहीं किया है, तो मेरा humble request है, चैनल को subscribe करके, अपना कीमती support provide कर दीजिए, अगर description में दिया हुआ affiliate link यूज करके, आप अपना product order करते है, तो इस च watch once again, अगले content पर मिलते हैं, तब तक के लिए, खुश रही है